दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अपने घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। और मैं अपने इस वीडियो में आज चर्चा करूंगा बॉलीवुड की ऐसी पॉलिटिक्स जो हमेशा से चलती आई है और चलती रहेगी। कहने का मतलब ये है कि बॉलीवुड में जिस व्यक्ति की मोनोपोली होती है वो कभी भी अपने नीचे के लोगों को पनपने नहीं देता। या तो जिन स्टार के पास अपना बैकग्राउंड नहीं होता या बैकिंग नहीं होता, वो बॉलीवुड में सरवाइव नहीं हो पाता। इसका यही वजह है कि आज से नहीं, आप सेवेंटीज के दशक से उठा लें, बड़े-बड़े स्टार लोग इसके शिकार हुए और वो जिस सफलता के वो हकदार थे उस सफलता को प्राप्त नहीं कर पाए और उन्होंने वो जगह या वो मुकाम हासिल नहीं किया जो उनके समकक्ष ऐसे लोग जिनकी मोनोपोली थी वो लोगों ने प्राप्त किया। इसी पे पूरी वीडियो करेंगे चर्चा आगे की वीडियो में। वीडियो स्किप मत करिएगा और वीडियो के साथ बने रहिए। और वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सेवेंटीज के दशक में अमिताभ बच्चन के जगह पे कोई भी एक्टर सांस नहीं खींच पाया। पता नहीं कितने लोगों को मेरा ये वीडियो देखने के बाद कुछ उल्टा भी बोल सकते हैं, कुछ गलत लैंग्वेज भी बोल सकते हैं और किसी को जलन भी हो सकती है। उसका यही कारण है कि लोग सच्चाई को स्वीकार करने को तैयार नहीं होते। जैसी सच्चाई है वैसे स्वीकार करना चाहिए। विनोद खन्ना इसके शिकार हुए। आप कई मायनों में देखिए जिसमें विनोद खन्ना और अमिताभ बच्चन आए हों, उनमें विनोद खन्ना के रोल को कटिंग किया गया है। जो भी व्यक्ति विनोद खन्ना हो या कोई भी एक्टर हो, अमिताभ बच्चन को थ्रेट साबित होता था, उनके रोल को फिल्मों में काट दिया जाता था या कैसे भी उसको उनके जगह को या उनके पिक्चर को वो जगह नहीं दिलवाया जाता था डिस्ट्रीब्यूशन के एग्जीबिटर के माध्यम से, जिसकी वजह से उनकी पिक्चर चल नहीं पाती थी। काफ़ी लोगों ने इसका सामना किया। गोविंदा का हाल में देखा होगा, गोविंदा ने इसके खिलाफ आवाज़ भी उठाया था कि उनके मूवी को वो बोल रहे थे कि मेरे को मेरा मूवी ना फेयर कंपटीशन मिलना चाहिए, लेकिन उनको ना शो मिल रहा है। ये कितनी बड़ी मोनोपोली है, आप सोचिए कि गोविंदा जैसे सुपरस्टार एक टाइम पे रहे, उनको इन चीज़ों का सामना करना पड़ रहा हो। ऐसे ही अक्षय कुमार के बारे में भी बोला जाता है कि वो भी अपने एक्टर को या तो रोल काट देते हैं या जो उनके ऐसा लगता है कि थ्रेट है या उनके कंपटीशन देखता है, वो लोग को पनपने नहीं दिया। एक टाइम अक्षय कुमार का होता है, लेकिन कई बार क्या होता है, जनता में बहुत बड़ी पावर होती है, बहुत बड़ी शक्ति होती है, जिसकी वजह से कुछ ऐसे एक्टर बाहर में निकल जाते हैं और कुछ लोग दम भी तोड़ते हैं। आज इसी पर चर्चा हम करेंगे। अब ये चर्चा का विषय क्यों आया? अब आ रहा है shahrukh khan की मूवी dunki और prabhas की salaar, और दोनों की रिलीज डेट जो शुरू से आ रहा है वो एक ही है, 22 दिसंबर। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है, दोनों पिक्चर रिलीज हो जाएगी। कई बड़ी बड़ी पिक्चरें रिलीज हुई, गदर 2 के साथ ओ माय गॉड 2 भी आई। इसके साथ आप देखिएगा कि सन्नी पाजी के साथ कितनी बड़ी बड़ी पिक्चर, जब गदर हुआ तो आमिर खान की पिक्चर भी आई थी सन्नी देओल के साथ, तीनों बार, तीन बार उनकी पिक्चर लगान, दिल, ऐसे पिक्चर उनकी आती रही है। लेकिन आज के टाइम में क्या है, shahrukh khan का एक मोनोपोली है, एक इंडस्ट्री में पावर है, जिसके आगे लोग खड़े नहीं होते, लोग घुटने टेक देते हैं। लेकिन इस बार उनके सामने कोई छोटा आदमी नहीं, prabhas खड़े हैं। prabhas जो कि पैन इंडिया स्टार है इस वक्त, और shahrukh khan को उनको बीट करना बहुत ही मुश्किल है। और मुश्किल इसलिए हो रहा है कि देखिए, गेम जो shahrukh khan के तरफ से शुरू हुआ तो salaar के तरफ, prabhas के तरफ, उनकी टीम के तरफ से भी बराबर जवाब मिल रहा है। मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ, आप देखिए कि dunki के जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो हैं पेन स्टूडियो, जिसके मालिक हैं, आपको बता दूं, पेन म-, मरुधर। इन्होंने अपनी कंपनी की शुरुआत 2018 में की थी पेन स्टूडियो के नाम से, और इन्होंने बड़ी-बड़ी पिक्चरें किया जिसमें उन्होंने 2019 में 370 करोड़ कमाने का एक रिकॉर्ड भी बनाया था। इन्होंने काफ़ी बदला, ड्रीम गर्ल, मरजावा, जवानी, जाने मन, लव आजकल, गंगूबाई काठियावाड़ी, आर आर आर, और उसके बाद ये गुमराह, ड्रीम गर्ल पार्ट 2, ये सब का उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन किया। उन्होंने एक गेम किया। देखिए पिक्चर का सारा गेम क्या है, अगर गदर ने रिकॉर्ड नहीं बना पाया इतनी जल्दी तो उसकी वजह है कि उसको शो नहीं मिले। पहले का टाइम ये होता था कि शो मिल, कम मिलते थे तो पिक्चरें 25 हफ्ते चलती थी, उसके बाद वो हिट होती थी, गोल्डन जुबली, सिल्वर जुबली मनाती थी। आज का सारा गेम है एक हफ्ते दो हफ्ते में शो काउंट बढ़ाओ, पूरा पैसा कमाओ। अगर आपको शो ही नहीं मिलेगा तो आपके कंपटीशन में कोई नहीं रहेगा, तो पिक्चर देखने आगे मजबूरी में लोग आप ही की पिक्चर जाएंगे। अभी मान लीजिए आपके इलाके में आप मान लीजिए jawan नहीं देखना चाहते और आपके इलाके में ज़्यादातर शो है jawan के और आपकी छुट्टी है, तो आप क्या करेंगे? आपको इंटरटेनमेंट के लिए जाना है, आप किसी के फैन नहीं है, लेकिन एक न्यूट्रल आदमी कहाँ जाएगा? तो मजबूरी में jawan भी जा सकता है, जबकि उसको कोई और मूवी अगर देखना है तो ऑप्शन नहीं बचेगा। जब आपके पास ऑप्शन नहीं बचेगा तो आपको मजबूरी में वही पिक्चर देखनी होगी जो कि आपके सामने होगा। यही है। अब शो काउंट में का गेम शुरू हो गया।
अब जो पेन स्टूडियो है उन्होंने बोला कि जितने भी हम कैसे भी dunki के लिए सबसे ज़्यादा शो काउंट लेके आएंगे, और इसी शो काउंट के गेम में गदर टू पीछे रह गया। लेकिन उधर salaar के ए ए फिल्म्स है, जो आपको बता दूं अनिल थडानी जो कि रवीना टंडन के हस्बैंड है, वो है डिस्ट्रीब्यूटर। उन्होंने बहुत बड़े बड़े रईस भी किया, फुकरे थ्री, काफ़ी बड़ी बड़ी पिक्चर है, आपने देखा होगा कि ए ए फिल्म्स प्रोड्यूस करती है। अब उन्होंने क्या बोला कि ऐसा होगा नहीं, एनिमल भी उनके पास है। उन्होंने बोला कि अगर मान लीजिए कि हिंदी बेल्ट में अगर salaar को स्क्रीन नहीं मिला, जो कि हिंदी में रिलीज हो रही है, लेकिन अगर उसको नहीं मिला तो वो एनिमल का शो नहीं देंगे। जो एनिमल अगर उनको salaar के शो में कोई कम करेगा तो एनिमल उनको नहीं देंगे, उस एग्जीबिटर को नहीं देंगे। उन्होंने एनिमल को सामने रख के और खेलना शुरू किया, बैटिंग। तो एक तो ये हो गया। दूसरा कहानी ये हो गया कि पूरी सोशल मीडिया में अब चल रहा है कि salaar जो है dunki को टीम के लोग, वो जो 2014 में मूवी आई थी ugramm, मैंने वो मूवी देखी है और एक एक्टर, मतलब उसमें मैं एक्टर का नाम नहीं जानता, वो पिक्चर की कहानी ऐसी होती है कि वो पुलिस का आदमी होता है और वो शामिल हो जाता है उस गैंग में, और गैंग के साथ रह के गैंग के हीरो होते हैं। मैं पुनीत राजकुमार के जो बड़े भाई हैं वो उसमें मेन विलेन होते हैं, उनके नीचे काम करते हैं। ये कहानी होती है। तो ये फैलाया जा रहा है कि ugramm उसी के आधार पर आधारित है कि लोग ना देखने जाएं। एक मान लीजिए remake होता है तो ऐसे ही लोगों का जो है मोराल डाउन हो जाता है, चलो यार पिक्चर देखी हुई है, remake है, तो मतलब देखने वाले देखने भी जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर दो परसेंट भी डेंट हुआ तो डेंट हो गया। तीसरा सबसे बड़ा चीज हो गया कि जो मूवी रिलीज हो रही है अब 22 दिसंबर को दोनों हो रही थी, लेकिन अभी जो न्यूज आ रहा है dunki को एक दिन पहले रिलीज किया जा रहा है। इसका कारण क्या है? क्योंकि उसको लंबा वीकेंड मिलेगा, जो अपना क्रिसमस की छुट्टी आती है, और उसमें कमाई कर सकती है dunki, और जब तक रिलीज होगी salaar तब तक dunki कमाई कर चुकी होगी। एक दिन भी बहुत बड़ा होता है, एक दिन में अगर मान लीजिए कि आजकल देख रहे हैं सत्तर अस्सी करोड़ कमा रही है, तो वो सत्तर अस्सी करोड़ से आगे होगी, उसके बाद एक फिजा बना सकते हैं। तो dunki कितना भी और उसकी टीम पॉलिटिक्स कर ले, इस समय उनके सामने कोई छोटा स्टार नहीं खड़ा है। और साउथ एक बहुत बड़ी टेरिटरी है, ऐसा नहीं है कि एक छोटा सा कोई स्टेट है उसकी टेरिटरी है।
तो और prabhas का पैन इंडिया में एक फॉन फैन फॉलोइंग है। तो सारे मिला जुला कर इस समय देखा जाए तो salaar ऐसा कोई स्टार नहीं खड़ा है जिसको आप बहुत ही आसानी से दबा सके। इस, इस बार जो फाइट होने वाली है वो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। डिस्ट्रीब्यूटर भी स्ट्रांग है क्योंकि अनिल तडानी बहुत बड़े डिस्ट्रीब्यूटर हैं, रवीना टंडन का अपना बैकिंग है और उधर पैन इंडिया का। तो देखते हैं कौन इस लड़ाई में जीतता है। लेकिन लड़ाई तो शुरू हो गई, अब इसमें जीतता कौन है इस पे बनी रहेगी मेरी निगाह। आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।